Hello everyone, welcome to this channel knowledge centre Rkj. दोस्तों, Bihar board इंटर परीक्षा 2022 का आज geography का एग्जाम हो चुका है और आज पूछे गए सभी 70 ऑब्जेक्टिव को 100% सही उत्तर के साथ देखने वाले हैं। तो आप मिलन कीजिएगा आपने कितना सही किए हैं। दोस्तों, मेरे पास सेट जी है, तो अगर पास कोई दूसरा भी सेट हो तो आपको चिंता नहीं करना है, क्योंकि जितना भी क्वेश्चन पूछा गया है सब क्वेश्चन सेम ही रहता है, सिर्फ उसका नंबर चेंज रहता है। तो आप मिलन कीजिएगा आराम से कि आप कितना सही किए हैं और वीडियो के अंत में कमेंट भी कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो पहला आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन कालाहारी मरुस्थल की जनजाति है? तो इसका जनजाति है बुशमैन। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न आपसे पूछा गया था, निम्न में से कौन एकल कृषि का उत्पाद है? एकल कृषि का उत्पाद है चाय। तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन रूस में अवस्थित है? तो आपको दिया गया है चार शहर का नाम, पूछा गया कौन जो है रूस में अवस्थित है? तो रूस में अवस्थित है तुला। तो ऑप्शन नंबर बीस का जो है सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपको दिया गया है एसेन अवस्थित है। तो एसेन अवस्थित है जर्मनी में। ऑप्शन नंबर ए मारे होंगे तो आपका बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला आपसे पूछा गया था, कौन पेशेगत कलर का रंग नहीं है? तो नहीं है गुलाबी। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन पेशेवर सेवाओं से संबंधित है? तो पेशेवर सेवाओं से संबंधित है वकील। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, किस मार्ग का उपयोग अर्जेंटीना एवं यूरोप के बीच जो है व्यापार के लिए होता है? तो होता है उत्तरी अटलांटिक समुद्री मार्ग का। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, टोकरी बनाना किस आर्थिक क्रियाकलाप का उदाहरण है? तो यह उदाहरण है द्वितीय क्रियाकलाप का। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, नागासाकी उदाहरण है। तो यह उदाहरण है, तो किसी उदाहरण नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो सही उत्तर, इनमें से कोई नहीं। तो नेक्स्ट आपको दिया गया है, गैरिसन नगर का संबंध है। तो इसका संबंध है छावनी से। तो ऑप्शन नंबर ए मारे होंगे तो आपका बिल्कुल सही उत्तर है छावनी से। तो अगला प्रश्न है, पेरिस और लंदन को जोड़ने वाली सुरंग है। तो इसको जोड़ने वाली सुरंग का नाम है चैनल टनल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, सर्वाधिक प्रदूषण मिलता है। तो यह मिलता है महानगर में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, कुलगार्डी किस देश में अवस्थित है? तो कुलगार्डी जो है यह आपका अवस्थित है ऑस्ट्रेलिया में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, रेखीय नगर का विकास होता है। तो रेखीय नगर का विकास होता है नदी के सहारे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन भूमि निम्नीकरण का कारण है? तो निम्नीकरण का कारण है मृदा अपरदन। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, पंचपटमाली खान जो है किस खनिज से संबंधित है? तो यह संबंधित है बॉक्साइट से। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, कोरोना बीमारी से सर्वाधिक प्रभावित जो है कौन सी अंग होती है? तो ये होती है तंत्रिका तंत्र। ऑप्शन नंबर बी इसका जो है, सॉरी ये होता है श्वसन तंत्र। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर ए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह दिया गया है, डेसिमल मापन इकाई है। तो डेसिमल मापन इकाई है ध्वनि प्रदूषण की। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहलाता है? तो यह कहलाता है न्हावा शेवा, जो कि महाराष्ट्र में है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, पारदीप पतन किस नदी के डेल्टा पर स्थित है? तो यह स्थित है महानदी पर। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है, सॉरी बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, मुक्त आकाश नीति जो है ये लागू कब हुआ था? तो यह लागू हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे में। तो अगला प्रश्न है, निम्न पुस्तकों में कौन हम्बोल्ट द्वारा लिखित है? तो हम्बोल्ट द्वारा लिखित है ऑस्ट्रेलिया का भूगोल। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो, तो अगला प्रश्न दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस जो है वो दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसका उत्तर मैं आपको कमेंट कर दूंगा। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है, मसाई जनजाति जो है संबंधित है, तो ये संबंधित है अफ्रीका से, जो कि आपका ऑप्शन में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही उत्तर है, इनमें से कोई नहीं। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है, आयुलिंग पिरामिड का संबंध क्या होता है? जो कि होता है इस प्रकार से, तो इसका संबंध होता है पुरुष एवं महिला की जनसंख्या से। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व कितना था? तो ये था तीन सौ बेरासी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मानव विकास सूचकांक से संबंधित है? तो उससे संबंधित है महबूब उल हक, जो कि पाकिस्तान के एक अर्थशास्त्री हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न देशों में किसमें प्रसन्नता को प्रगति का माप माना जाता है? तो वो माना जाता है भूटान में। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, विजाग का संबंध है, तो इसका संबंध है लौह इस्पात उद्योग से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, बुंदेलखंड प्रदेश में जो है किस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है? तो इसमें पाई जाती है गुच्छित बस्तियां। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से उत्तर भारत में अवस्थित नगर है, तो उत्तर भारत में अवस्थित नगर है आगरा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न पूछा गया था, गाजियाबाद एक उदाहरण है, तो यह एक जो है उदाहरण है मध्यकालीन नगर का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, ज्वार उत्पादन में जो अग्रणी राज्य है, तो इसमें अग्रणी राज्य कौन सा है? तो ये आपका हो जाएगा महाराष्ट्र। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, हरित क्रांति में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन था? तो उसमें सर्वाधिक उत्पादन था गेहूं का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, भारत में चाय की खेती कहाँ से आरंभ हुई थी? तो ये इसका आरंभ की गई थी ब्रह्मपुत्र घाटी से। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, सलाया मथुरा पाइपलाइन का सलाया अवस्थित है, तो ये अवस्थित है गुजरात में। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, वल्लमकाली संबंधित है, दिया गया है कि वल्लमकाली जो नौका दौड़ है यह संबंधित कहाँ से है? तो ये संबंधित है केरल से। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, वेस्ट सेंट्रल रेलवे मंडल का मुख्यालय कहाँ है? तो वेस्ट सेंट्रल रेल मंडल का मुख्यालय है जबलपुर में। जबलपुर में। तो ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है, भरमौर जनजातीय क्षेत्र संबंधित है, तो ये संबंधित है मसाई से, सॉरी ये संबंधित है गद्दी से। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, अलापुझा औद्योगिक केंद्र जो है किस राज्य में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है केरल में। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करके जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो अगला प्रश्न है, पायकारा जल विद्युत परियोजना है, तो यह परियोजना है तमिलनाडु में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, हुबली सूती वस्त्र केंद्र है, तो हुबली सूती वस्त्र केंद्र जो है यह कहाँ पर है? तो यह पश्चिम बंगाल में है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है, सॉरी ये अवस्थित है आपका कर्नाटक में। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है कर्नाटक। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है, भद्रावती का संबंध है, तो भद्रावती का संबंध है लौह इस्पात से। तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही उत्तर है लौह इस्पात से। तो अगला प्रश्न है, कित पतन को, किस पतन को जो है स्वेज मार्ग का लाभ प्राप्त है? तो यह प्राप्त है कोच्चि को। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न नगरों में से कौन गुजरात में अवस्थित नहीं है? तो गुजरात में अवस्थित नहीं है नासिक, जो कि अवस्थित है महाराष्ट्र में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, भारत के जल संसाधन से जुड़ी समस्या है, तो समस्या से जुड़ी है संरक्षण, वितरण और उपलब्धता। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन लौह अयस्क खान छत्तीसगढ़ में है? तो छत्तीसगढ़ में स्थित है बेलाडीला। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है बेलाडीला। तो अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन रेडियो सक्रिय खनिज है? तो यह है यूरेनियम, थोरियम और जिरकोनियम। तो ऑप्शन नंबर डी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला आपसे पूछा गया था सिंदरी प्रसिद्ध है, तो सिंदरी प्रसिद्ध है उर्वरक कारखाना के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, अरेबिका संबंधित है, तो अरेबिका संबंधित है कॉफ़ी से। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर इक्यावन, निम्न में से कौन जूट उत्पादक राज्य है? तो आपके सामने जो चार ऑप्शन दिया गया है इनमें असम जो है ये जूट उत्पादक राज्य है। तो ऑप्शन नंबर सी मारे होंगे असम, तो बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, मेरठ महानगर यह शहर जो है किस राज्य में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, नीरू मीरू संबंधित है। आपसे पूछा गया था कि नीरू मीरू जो है यह संबंधित है, तो यह संबंधित है जल संभर प्रबंधन से। ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, लूनी नदी के प्रवाह की दिशा है। आपको पूछा गया था कि लूनी नदी के प्रवाह की दिशा है, तो इसके प्रवाह की दिशा है दक्षिण। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, रानीगंज प्रसिद्ध है, तो रानीगंज प्रसिद्ध है कोयला के लिए, जो कि कहाँ पर है? तो यह है वेस्ट बंगाल में। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, पानीपत तेल शोधन केंद्र किस राज्य में अवस्थित है? तो यह अवस्थित है हरियाणा में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, किस देश में सेंट जॉन के वैंकूवर के बीच महामार्ग है? तो ये कहाँ पर है? ये कनाडा में है। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, एयर इंडिया संबंधित है, तो एयर इंडिया संबंधित है वायु मार्ग से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय किस देश में है? तो यूरोपीय संघ का मुख्यालय है बेल्जियम में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, इनमें से किस संघ का मुख्यालय काठमांडू में अवस्थित है? तो काठमांडू में जो है अवस्थित है दक्षेस का मुख्यालय। तो ऑप्शन नंबर बी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, कारवाड़ पतन है, तो कहाँ का है? कारवाड़ पतन जो है ये कर्नाटक में है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, ओपेक संबंधित है, तो ओपेक जो है ये कहाँ संबंधित है? ये संबंधित है पेट्रोलियम निर्यात से। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया था, माराकैबो पतन जो है ये कहाँ से संबंधित है? तो माराकैबो पतन जो है ये संबंधित है वेनेजुएला से। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, पर्वतों पर किस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है? तो पर्वतों पर पाई जाती है सीढ़ीनुमा सीढ़ीनुमा बस्ती। तो ऑप्शन नंबर बीस का जो है सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपका दिया गया है सेंटी टाउन का संबंध है। तो इस क्वेश्चन का उत्तर आप लोग को जो है नीचे कमेंट करना है। इसका उत्तर आपको नीचे कमेंट करना है कि सेंटी टाउन का संबंध जो है किस शहर से, महानगर से है या जुड़वा नगर से है या गंदी बस्ती से है या तटिया नगर से है। चलिए अगला प्रश्न है, धनबाद प्रसिद्ध है। तो धनबाद जो है प्रसिद्ध है कोयला के लिए। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। तो अगला प्रश्न है, मिलियन सिटी की जनसंख्या होती है। तो मिलियन सिटी की जनसंख्या होती है दस लाख या उससे अधिक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है दस लाख से अधिक। तो नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अड़सठ, फेबरे संबंधित है। तो फेबरे संबंधित है मानवतावाद से। ऑप्शन नंबर सी इसका जो है सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपको दिया गया है सिक्किम की राजधानी है। तो इसका कैपिटल होता है क्या सिक्किम राजधानी? तो यह है गंगटोक, जो कि आपका ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है। तो इसका हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर डी इसका जो है सही उत्तर है। तो नेक्स्ट आपका दिया गया था धारावी मलिन बस्ती जो है यह कहाँ पर है? तो धारावी मलिन बस्ती जो है महाराष्ट्र यानी मुंबई में है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका जो है बिल्कुल सही उत्तर है। दोस्तों कमेंट जरूर कीजिएगा आपने जो है कितना सही करके आए हैं, और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।